जै हिं जै भारत आप देख रहे हैं जै भारत मीडिया जहां हम बनते हैं जनता की आवाज आपने एक कहावत सुनी होगी एक अनार सो बिमार और एक शेव जो होता है यानि रैपल कीप्स यू डॉक्टर अवे उसके बारे में भी लेकिन आपने एक और बात सुनी होगी कि यूएस से के बाद भारत बड़ी तेजी से इस मामले में आगे बढ़ते जा रहे हैं क्योंकि यहां पर मोटापा का मामला बहुत तेजी से बढ़ रहा है आज के दिनों में और लोग परिशान होते हैं कि इस मोटापे को काबू कैसे जाए लेकिन परिशानी कब बढ़ती ह जब उन्हें पता चलता है कि मोटे हम हो गए है वो काफी टाइम निकल जाता है उसके बाद में उन्हें पता चलता है उससे पहले पता नहीं चलता है ना उनके लाइफस्टाइल से वो चेंज कर पाते है ना कुछ कर पाते है और उसके बाद सुरू होती है दोड यानि की प बात करने के लिए अगर बात की जाए भारत में कितने लोग आज मोटापा से इग्रसीफ होंगे पीडिफ होंगे अगर हम देखा जाए तो almost 25% जो हमारी urban populations है वो मोटापा से प्रिडित है और मोटापा is a lifestyle disease and it is preventable most importantly thank you for inviting me to this channel और मुझे यह बहुत ही अच्छा लग रहा है कि यह opportunity मिली है और आप लोग से पहुंचने का क्योंकि हम treatment से ज्यादा जरूरी है मोटापा से बचना और WHO का कहिना है कि it is preventable and one of the leading cause of preventable lifestyle death तो कि मोटापा से बीमारिया बहुत हो सकती है तो इसलिए prevention बहुत जरूरी है मोटापा यह बहुत क本प कि मोटापा ना आ and बढ़ पाए तो क्या होतर बहुत ही इंदा प्रेशन है और हमारा purpose लें है जो मोटापा होता है जैसे गर simple मैं बीड़ा simply समझाता हो अगर किसी कå हाइट है 170 cm अगर तो उसका आइडिल बोड़ी वेट कितना होना चाहिए अब 100 यह रफ है तो 100 भता दीजिए तो 70 किलो तो उसके पांट 10 किलो उपर नीचे जैसे सब्सक्राइब को पता है सिंपल अब हाइट तो सभी को पता है you don't need to go to any lab or something to calculate your BMI पहले तो उसी से पता चलिजाता कि आप अब अब वेट काटिगरी में पहुंच गहे हो अगर जैसे ही आप देख रहे हो कि मेरा वेट होना चाहिए 70 किलो आइडिल वेट वेट मैं 60 किलो का हो गया यह 10 किलो जैसे ही हो गया वो अब वेट काटिगरी में आ गया हो and that is the best thing which can you know wait a best time to act क्यों क्योंकि इसमें आपको किसी डॉक्टर की भी ज़रुवत नहीं है किसी योगा तरफेश या कोई लाइश्टार चेंजिस की भी ज़रुवत नहीं है बहुत ज़्यादा आपको मैनत नहीं करने पड़ेगी so far as taking a help from a professional is concerned you can do it by your own अगर आप लाओ करने पड़ेंगे तो आसा physical activity मैं हमेशा कहता हूं उस समय is the best to take a trisule अपने हाथ में लेना है trisule जिसे strident तो तीन जो है एक तो अपना डायेट हम क्या खा रहे है उस पर तुछा कॉंशिस हो जाए खाने में conscious हो जाए प्लेट जो है चोटे चोटे काम करना है जैसे प्लेट पड़े है तो चोटे प्लेट में खाया है पूरा पेट भरके नहीं खाना है थोड़ा से खाने में लेमिटिशन शुगर्स कम करना है लाइफटाइल चेंजर करना है फिजिकल एक्सराइज करना है तो त्री चीज़ डायेट लाइफटाइल चेंजर और एक्सराइज यह तीनों चीज़ अब आप प्र हाथ में लेते हो और साइंस नहीं देखा है कि और मॉस्ट नैटिफ़ परचन है और सुबह सुबह वह धीरे-धीरे कदमों से पार्क में टहलते होते हैं है आपको आपने कई जगा होगा देखाँ होगा लोग ते नजर आएगेके चानों और पार्क में टहलते हो जाएगे ने अच्छी बात है मैं तो कहूंगा कोई भी कोई भी फिजिकल एक्टिविटी अच्छी बात है यह वर्क करेगा यह वर्क करेगा कोई फिजिकल एक्टिविटी अब वर्क करो specially यह वर्क तब नहीं करता है जब आप 30-40 किलो वर्वेट हो that time it doesn't work because क्या होता है जैसे ही हमारे BMI पहुंचाती चालिस के उपर माल लिजेगा 30-40 किलो वर्वेट है आपका ओलरी 40 किलो वर्वेट है आपको 70 किलो है अब 120 किलो के तो पहले जैसे आप किसी से बात को जिब में चले जाओ तो बड़ा असान होता है लोग चले जाते है टेड मिल मे इस बादी कंडिशन नहीं होती है जो वेट एक दिन में नहीं बढ़ता है तो बादी कंडिशन नहीं आप इमेजेटली उनको चलए चलने को दिब करने बागे तो इंजूरी जोने का ड़ रहता है तो वेजूली आपको स्टेप लेना फिर हैल्प लेना पड़ें हो अब ओवरएड के टीज़ोरी में हो तो आप तो आप से लाइपस्टाइल एक्षराइज वारा करोगे तो benefit रहते ही रहता है तो लाइश्टाइल में खाने पीने में ज्या बदा बदा बैंक सब्सक्राइब साथ यह keto diet, GM diet, बहुत सारे के diet है, intermittent fasting, so it works differently, there is no single short solution, मैं कोई मुनों कौन सा diet plan है, I am not the right person, dietitian आपके सरीर को देखेंगे, शुगर है, उस हिसाब से tailor-made करेंगे, तो better होगा, लेकिन 4-5 चीजे जो चीजे हैं, और मैं आपको add-on करूँगा, जैसे sugar, sugar का मात्रा कम करना है, किसी भ बिल्बरेशियर स्टींग, जैसे मीथा होता है, वो कम करना है, oil products कम करना है, oily products, dairy products, बिल्बरेशियर से पहने, पनीर is not bad, but oil, just till, till, till जो होती है, कोई बहुत संप्रावल अच्छा है, I am not the right person, बहुत करना हो, oil किसी भी मात्रा में, हमें चाहिए ज़्यादार स्ट्यूट, ज़्यादार कम oil में खाना, sugars कम करना, और मिठाईयां, अभी दिवाले में मिठाईयां, तो रोखना चाहूंगा, यहाँ पर यहाँ पर यह जो लाइट oil है हमारा, आप उसे तल के खूप प्राय कर देखा लगे, तो क्या कहते हैं, यह कंप्रायों का ध्रामक प्रचार को कर अभी बड़ी मानलब होदे वाले लोगों को भी उनको मना किया है, वानिंग दिया है कि इस तरह का प्रचार ना करें, तो दीरे दीरे चीजे ठीक हो जाएगे, यह मिस्क गाइडेंस होता है, उसको भी कम करना है, और किसी भी तुदार से दिखोंगे, डायेट जो होती है, इंपोर्टन फैक्टर है आपका वेट में, तो वह इंपोर्टन है, और मिठा सबसे ज्यादा कुशल है, कोका, पोला, पास्फोर्ट में, इस बहुत इंपोर्टन फैक्टर है, उसको कंट्रोल करना है, जी को किस नजर सरे रेक्टे हैं, जी का भी अलगले पतिक रिया है, जैसे मैंने कहा, देरा सम अलसेटेट फैटिय एस होते हैं, कुछ इस पोली एसेट फैटिय और बहुत सारे फैट्ट होते हैं, देरा सम डायेट प्रग्रम, देरा सम बुक्स विश भी न ऑन घी के बेनिफिट के लिए, जो एज इसको टेलर में करना है, कोई भी चीज ऐसा प्रग्रम, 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 to the individual according to his physical activity वो क्या काम करते हैं और प्रोफिशियल यही help करते हैं अगर में कहूं अगर एक कोई प्रिवेंटेबल लाइस्टाइल है जो एस खतरनाक इस प्रिवेंटेबल लाइस्टाइल नहीं है चाहे जितनी की स्टडीज आजाए जाएं मोडरेशन में रखे हो उसको चाहे में लिवर फैटी लिवर मोटापा से पहले वो लिवर आपका खराप करता है किदमीस में अफिजर करती है and together when you are diabetes and taking alcohol and smoking is a deadly combination. खाने पीने में आपने बदलाव कर सकते हैं, लेकिन खाने में जा कुछ ऐसा special fruit है, या कुछ खाने की ऐसे कुछ चीज, millets अगेरा जिसने की आपका मोटापा रूप जाएगा, वो भी फुड़ा सा बदलाव कर सकते हैं, लेकिन खाने में जैसे जो चीज वर्क करती हैं, जैस जैसे आप जैसे जैसे दिन धलता है, हमारे फिजिकल एक्टिविटी भी कम हो जाती है, तो बेस्ट होगा कि आप दिनर जब सोंगे, उसके तीन-चार गंटे पहले अपना मीज शारा खतम करें, और दिनर इस भी तर लाइटेस और हो, और मोर अफ बैलेंस में क्या होता है, जैसे भी आप खाना खा रहे हो, आप शादी में जा रहे हो, यह नहीं कि आपको बहुत डायेट करना है, यह चूज यह फूज, चूज कैसे करना है, प्रोटीन वाला पार, आपको यह समझना, बायकेमिस्ट्री सिम्पल बायकेमिस्ट्री है, जो ग्लुकोज है, वो कभी प्रोटीन में नहीं बन सकते हैं, लेकिन जो प्रोटीन है, they can melt into glucose and जो बोडी की जो fuel है, जो आप खेल रहे हैं, दोल रहे हैं, वो fuel is fuel है, normal fuel है, वो आपको प्रोटीन मास नहीं बढ़ाती है, आपको थोड़ा सा टाइम दोंगा इसमें, बहुत सिंपल चीज है, तो वो जो glucose जो है, देली requirement के लिए, वो calorie बढ़ता गया, जो भी खाना-खाना calorie है, तो बढ़न करना पड़ेगा आपको, intake and output, balance, प्रोटीन आपको डेली requirement है, तो आपका जो डेली requirement है, मानलो 200 kilo calorie है, जो प्रोटीन requirement आपको पहले पुरा करो, तो अगर हम देखाजिए हमारा protein requirement कितना है, वान ग्राम पर kilo, आपका जो 60 gram है, अगर आप 60 kilogram है, तो आपका 60 gram protein है, अब हमारा जो diet pattern है, इंडियंस में specially, वो 60 gram protein fulfill नहीं हो पाता है, तो 60 gram protein को आप calorie आपको बना लो daily requirement, पहसाना calorie उससे आप calculator बाकी का फिर आप उसको glucose या लिपेशा फैर्स चिकम, तो जैसे ही आप शादी ब्याद में गए हो और कुछ भी जा रहे हो, तो protein part ले ले, आप खाना ले रहे हो, तो protein से पहले भड़ ले, चिकम, मैंने patients आते हैं, patient भी हमें सिखाते हैं, तो मैं देखता हूं कि बहुत स्प्रेट हो गया, वो स्लीम हो गया, वेट बिलकुल नहीं नहीं रहा, तो बहुत अच्छा रहता उसका, तो मैंने बले तुमके खाना तो बिलकुल छोड नहीं भिया, मैंने से मैं एक चिकन खा लेता हूं, I take one whole grilled chicken, I don't put any oil, I just grill it, boil it, I take whole chicken, दिर में खाले तो कोई लिकत नहीं है, तो that is what you eat, it's not how वेट, मैं यह जानना चाहँगा कि नॉनवेज और वेज, इन दोरों में किसका वेट सबसे जल्दी घटता है, अब नॉनवेज या वेज में यह बताना बहुत मुश्चिल है, लेकित यह मैं बता सकता हूं, जो calorie requirements, जो protein requirements के बारे में, अग पर्टी परसे जाता है, you cannot say, वेज से ही protein में से, चिकन में यह सोलो ग्राम है, एक अंडे से 6 ग्राम प्रोटीन होती है, इस इंपल कलोरी requirement है, सोयबेज से करी 40-30 अचाहँ है, so you can imagine, वेज में कितना source है, exactly, it's very difficult to tell me, you have to say, देखना है आपको, वो अपना calculate करना, जैसे कि आप bariatric surgery कराने के लिए, जब आपके पास लोग आते हैं, तो सबसे पहले आप, उनको क्या सलाह देते हैं, क्या bariatric करानी चाहिए, या फिर दवाईयों के द्वारा आप वोजे सही करना, देखे, मैंने जो कह पास बेटिक सर्जरी, जब भी कोई सर्जरी, कोई भी सर्जरी है, सर्जरी तभी पिक्चर में आती है, वेल, मैडिसिन देखना है, मैलरिया में तो सर्जरी नहीं होती है, तो whenever there is a surgery involved, that means the medical measures have already filled, so when there is an indication, अगर कोई medical जहां सर्जरी का indication नहीं है, अगर तब हम सर्जरी करें, that is not the right approach, so we have to tailor make, जैसे patient आते हैं, उनका हम body weight, body fat percentage, BMI, सारा कुछ calculate करते हैं, like that, क्या-क्या metabolic problems है, diabetes है, blood pressure है, already with obesity से, क्या-क्या problem से, वो अग्रस्त हो गया है, so हम उस हिसाफ से अनुमार लगाते हैं, और बड़ी अ बड़ी वाले surgery, we together see a patient, अगर कोई obese आता है, जिसको medical treatment, चाहिए, वो medical देते हैं, some patients are only non-surgical measures, यह को या medical, जैसे BMI हो गया, इसके नीचे, तो उनमें जाना तर medicine, या diet, exercise, जैसे मैंने का, तुशुल काम करती है, लगिन कुछ मरीज होते हैं, जिनमें surgery के end rate नहीं है, लेकिन कुछ इन से बढ़ के करना है, तो there are some non-surgical interventions, जैसे gastric balloon, बिना swallowable पिला आता है, मुह में पिला दिया, बैलून होता है, but this is not going to work for a patient who has more than 40 BMI, तो tailor-made करना पड़ेगा, एक treatment नहीं है, तो depending upon your BMI, अगर हम बात करें, तो bariatric surgery का बभी के लिए useful होते हैं, या नहीं हो पाकी तही हैं, क्यों कि WHO and NIH, National Institute of Health, NHS हो गया, जो UK की और America की, sorry, WHO है, जितनी भी बड़ी health society, उन्हें नहीं कहा है, अगर morbidly obesity है, जिमाने BMI 40 से जादा है, then surgery is the most effective treatment for long-term weight loss and maintain weight loss, हवदें follow-up करें, 15 साल, 16 साल follow-up patient है, 50% से भी ज़्यादा weight loss maintain रहता है, longevity of the weight loss is integral because other measures may not work for durable weight loss, weight loss होगा कम दिनों के लिए और वो फिर दुबारा बजा, जहां से शुरू किया है, उससे डबल हो जाता है, wedding surgery is for sustained weight loss, long-term weight loss and the indication है, अगर आपका BMI, अगर single BMI से calculate करें, तो BMI अगर 40 से जादा है, तब करना चाहिए, और BMI 35 से जादा है, तो diabetes और BP या weight later problem शुरू है, तब करना चाहिए, और जो Indian guidelines है, उसमें 2.5 BMI और कम करते हैं, क्योंकि हमारा body में fat percentage बहुत जादा है, और हमें heart attack और cardiac event होने के risk थोड़ से जादा है, compared to the western population, जिनमें protein mass उनका जादा होता है, तो हमारा fat percentage तो आज जादा होता है, that is the briefly about the indication, बहुत सारी चीजे जो आपने clear किये हैं, आज हमारे साथ बात करते हुए, क्या कुछ ऐसा कुछ आपको लगता है, कि लोगों को जानना बहुत जरूरी है, जिसे कि मोटापे की तरफ ना जाए, और अगर मोटापे की तरफ जा रहे हैं, तो वो रुक जाएं और अपने वा क्यों बढ़ रहा है, डाइबटीज, सबसे बड़ी अगर ओबीसिटी से रिस्क अगर माना जाए, नाए टाइप 2 डाइबटीज का ओबीसिटी के साथ लिंक है, और इंडिया में बहुत ज़्यादा, और डाइबटीज बढ़ जाते हैं, उनमें अल्ड़ी बहुत सारे पा क्यों की हम अर्ट ट्रीटमेंट जब करते तो में लगता है, चुछ सचर में बैदेप्णी क्टीपमेंट एंग करना है, चुछित का लिए इन्सुलीन के चुछिटकी जो मेडिसीन की सोसाइटिया जो इंटरनेशन डायबोटी सपरवेशन उनका ये भी स्टेटमेंट है अगर आपका BMI 40 से जादा है और आपको डायबटी जै तो आपको प्रायवदी सज्जरी पर जाना चाहिए क्योंकि कितना आफर पड़ता है आपका ओवर जाता है तो जैसे जो मैंने कहा ना जो इनको इसलिए फैनेशली भी उनके लिए बहुत ज़्यादा बर्डन नहीं है क्यों क्योंकि देखा गया इवन कोरोना कोरोना में अगर स्टडीज आप देखोगे वो पेशेंट जो मोटापाव थें कोरोना में इनको जादा कोश्ट लगा होस्पिटल में स्टे बढ़ा उनका वेंटिलेटर में नहीं बहुता हो कि मोटलेटी रेट से बाहर निकलने में हॉस्पिटल से सब कुछ उनका बढ़ गया है तो यही रिकवरी बढ़ जाता है तो यह जो अबीज ग्रूप ऑप पुलिशन है उनमें कुछ ना कुछ प्राबलम होते रहे हैं कर शुगर हुआ बीपी हुआ गुपनों का दर रहे हैं देवलाइब फ्रिक्वें होस्पिटल सो विजिग तो कॉस्ट तो फैमनी कॉस्ट तो इन्सुनेंस कमशनी बहुता है और बात करें जो कॉस्ट नेवर कॉस्ट तो कोस्ट इस वेरी माइनर बात करें भारत की अंदर बारियरियरियों संसरी को कराने में कितनी को और अगर आगाँ पर अगर अगर दोक्टर में आइलिवलाइक टू आप अगर पार बैंस व्युद्ट के बारे में आवेरेंस का बहुता हुँगा जो चेंटल फ्रहागेजे थे जो गर्में फ्री में कराती है अंपोर्मक्ड 2.25 तो गर्में आ प्रिवेटे धी अरण हो तरह सब रुप 10-20 थाउन लुपी जारा तब है बात रुप सेंग होता है रहत रहत आपकाश पर गूपस्टोडविक्टाइब को प्रावने आपकाशले ओंधी जारा रहत आपकाश जोपसे, जोटेकर रहा है, अन्यगेश। अगेन आप जैसे करते हैं नम्बस इस सम्थिंग जाए नोड लाइक हाँ हमने जब आ स्टार्टेट वे बैक तो तो यू कन इमेजिन उस से में बैटिक स्रेजी बहुत जादा पॉपलर भी नहीं थी तब से हम लोग बैटिक स्रेजी कर रहे है और उससे में बैंडिंग करके एक स्रेजी होती थी बहुत सारे पीशें वी दोसे आती थी कितने नंबर्स आप करें हो सक्सेस होई आपके पेशिंट जो आए हैं क्या वो घर जा पा रहे हैं बिल्कुल आपने सही का और हम अलग अलग इसे जिसके बारे में आप आप एक्सपर्ट हैं उनके बारे में हम आपसे फिर दुबारा मुलाकात करेंगे हम अपने दर्शकों को बताने चाहेंगे ज़िए आप कोई और कोशन ऐसा चाहते हैं जो कि आपको लगता है कि आप जानना चाहते हैं डॉक्टर विने शौ से वो आप पूछ सकते हैं कमेंट